हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. ये 29 April 2020 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चन हैं। इसका PDF Notes के साथ आप डाउनलोड कर सकते हो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, या आप वीडियो खत्म होने से ठीक पहले मेरे बगल में डाउनलोड का लिंक आ जाएगा, वहाँ से भी ले सकते हो। तो शुरू करते हो और पहला क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा सैन्य खर्च करने वाले देशों की सूची में भारत कितने स्थान पर पहुँच गया है? इसको दूसरे शब्दों में इस तरह से भी क्वेश्चन को कह सकते हैं कि सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार सैन्य खर्च के मामले में वर्ष 2019 में भारत दुनिया में किस स्थान पर रहा? आंसर होगा तीसरे, थर्ड स्थान पर। ओके, और किसने जारी की है रिपोर्ट? तो सिपरी ने, Stockholm International Peace Research Institute. Okay, और रिपोर्ट का नाम क्या है? Trends in world military expenditure 2019। Okay, तो 2018 की रिपोर्ट के अनुसार इंडिया जो था वो फोर्थ स्थान पर था, लेकिन 2019 में ये थर्ड स्थान पर पहुंच गया। तो इसको देख लेते हैं अभी की जो रिपोर्ट है उनमें टॉप फाइव कौन कौन से हैं। तो पहले स्थान पर अमेरिका है, यूएसए, उसका टोटल खर्च है सेना पर 732 अरब डॉलर, बहुत ज़्यादा। दूसरे स्थान पर है चाइना, जिसका खर्च है 261 बिलियन डॉलर। तीसरे स्थान पर इंडिया है, जिसका खर्च है 71.1 बिलियन डॉलर। अगर रुपए में कन्वर्ट करें इंडिया का खर्च, सैन्य खर्च, तो वो है 5,33,000 करोड़ रुपए। चौथे स्थान पर रूस है, रसिया, उसने 65.1 बिलियन डॉलर खर्च किए और पांचवें स्थान पर सऊदी अरब है। ओके, और देखिए ऐसा पहली बार हुआ है कि जब सबसे ज़्यादा सैन्य खर्च करने वाले तीन देशों में दो देश एशिया के हैं, ऐसे इससे पहले ऐसा नहीं हुआ था। ओके, तो भारत ने कितना खर्च बढ़ाया है ये सवाल होता है। तो 2018 की तुलना में 2019 में टोटल जो सैन्य खर्च हुआ है उसमें 6.8% की इंडिया ने ग्रोथ किया, बढ़ोतरी की है। ओके, जैसे मैंने पहले बताया था 2018 में भारत चौथे स्थान पर था और अब तीसरे स्थान पर है। तो क्यों है ये ज़्यादा खर्च क्यों किया इंडिया ने? उसकी वजह सिपरी ने बताई है, उसके अनुसार कि भारत और पाकिस्तान के बीच जो तनाव चल रहा है उसकी वजह से ये खर्च इंडिया का बढ़ा है। और दुनिया भर में जो तमाम देश हैं उनमें सैन्य खर्च में 2019 में पिछले दशक की सबसे ऊंची सालाना वृद्धि देखी गई, जो सबसे ज़्यादा वो खर्च देखा गया पिछले 10 साल में। ओके, और 2019 में टोटल ग्लोबल अगर खर्च देखें सैन्य का तो 2 ट्रिलियन डॉलर था। ओके, तो ये एक बात थी इंपॉर्टेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों पसंद आ रहा हो लाइक बटन जरूर दबाना। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्कटिक के ऊपर ओजोन परत का सबसे बड़ा छेद जो कि 10 लाख वर्ग किलोमीटर का था वो कैसे बंद हो गया?
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा पोलर वोर्टेक्स यानी ध्रुवीय भंवर। ओके, ये प्राकृतिक रूप से बंद हुआ है, इसमें लॉकडाउन की कोई भूमिका नहीं है, प्रदूषण नियंत्रण की कोई भूमिका नहीं है। जैसे कहा जा रहा है कि प्रदूषण नियंत्रण हुआ है Covid 19 की वजह से, जो लॉकडाउन है पूरी दुनिया में, तो उससे प्रदूषण तो नियंत्रित हुआ है, हवा साफ हुई है, लेकिन उससे इसका कोई मतलब नहीं है ozone layer ठीक होने का, जो छेद था सबसे बड़ा। अच्छा, इसके जो होल था सबसे बड़ा अब तक का ozone layer का, उसकी पुष्टि किसने की भर जाने की, छेद खत्म हो जाने की? तो पुष्टि की है European Centre for Medium Range Weather Forecast ने, ECMWF ने 23 April को की है। तो उसके दो मौसम संबंधित सेवाएं हैं, उन दोनों ने ये रिपोर्ट जारी की है। तो क्यों ज़रूरी है ओजोन परत? मुझे लगता है आप सबको पता होगा। ozone layer जो है वो पृथ्वी की ऊपरी वायुमंडल में पाया जाता है और इसे ये जो लेयर होता है जहाँ पर होता है ये, इसको स्ट्रेटोस्फीयर कहते हैं। ओके, 10 से 50 किलोमीटर के बीच की दूरी को पृथ्वी की सतह से। ओके, और ये सूरज से जो अल्ट्रावायलेट रेज आती हैं, किरणें आती हैं, उसको सोख लेता है, वहीं रोक लेता है। तो उसे हम लोग जो पृथ्वीवासी हैं वो हानिकारक रेडिएशन से बच जाते हैं और स्किन कैंसर उस रेडिएशन की वजह से होता है, तो एक तरह से हम बचते हैं। तो ये एक सवाल होता है कि ये जो ozone layer में जो होल हो गया था सबसे बड़ा 10 लाख किलोमीटर रेंज का, इतना बड़ा, तो कब ढूंढा गया था? देखिए, इसी मार्च में वैज्ञानिकों ने 2020 में ही पहली बार छेद की पहचान की थी और ये ओजोन की का सबसे बड़ा होल माना जाता रहा है। अगर ये दक्षिण की तरफ बढ़ जाता या दूसरे इलाके में बढ़ जाता ये होल, तो लोगों के लिए खतरा बन सकता था। तो ये होल कैसे बना, क्या हुआ? तो यूरोपीय स्पेस एजेंसी की रिपोर्ट के अनुसार यह आर्कटिक ओजोन परत के जो क्षरण के लिए यानी होल बनने के लिए ठंडे वातावरण माइनस एट्टी डिग्री सेल्सियस से कम और सूर्य के प्रकाश और पवन क्षेत्र और इसके अलावा क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी CFC जैसे पदार्थ जिम्मेदार थे। मुख्य तौर पर कहें तो बादल, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, तो इन तीनों की मात्रा जो है ना वो ऊपर बढ़ गई वहाँ पर। इसकी वजह से स्ट्रेटोस्फीयर में जहाँ पर लेयर है ओजोन का, तो उनमें क्लोरीन और ब्रोमीन के, के एटम निकल रहे थे, उसकी वजह से ये जो है ozone layer वो पतला हो रहा था और वो छेद होता जा रहा था। तो ये कैसे ठीक हो गया? एक सवाल उठता है कि ozone layer कैसे ठीक हो गया। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी ओजोन से रिलेटेड आपके सामने सवाल आएंगे यूपीएससी में, पीसीएस में या कुछ दूसरे एग्जामिनेशंस में भी, तो उसमें भी आपको ये सब बताना होगा। ओके, तो ozone layer ये कैसे ठीक हुआ है? तो सबसे बड़ी वजह इसकी, जैसा मैंने क्वेश्चन के आंसर में बताया, पोलर वोर्टेक्स को कहा जा रहा है यानी ध्रुवीय भंवर। ओके, आप सैटेलाइट इमेज भी देख रहे होंगे।
ध्रुवीय इलाके के ऊपर जो है वायुमंडल में तेज चक्रीय हवाएं चलती हैं, मतलब पोलर वॉर्टेक्स होता है, ध्रुवीय भंवर कहते हैं, भंवर चलता है। और कम दाब वाले मौसम दशा के कारण अस्थायी रूप से जो मौजूद ध्रुवीय तूफान है वो उत्तरी गोलार्ध में जो है ठंडी हवाओं में आर्कटिक क्षेत्र को सीमित रखने का काम करते हैं। मतलब कि जो ठंडापन है वो आर्कटिक क्षेत्र में ही उस इलाके में बना रहता है। तो मतलब कि ये जो भंवर है ये वहाँ की ठंडकपन को वहीं बरकरार रखता है, दूसरे क्षेत्र में नहीं आने देता है, जिससे मौसम जो है वो सामान्य रहता है। ओके, और इसको हल्का चक्रवात कह सकते हैं। तो वैज्ञानिकों का ये मानना है कि जो ozone layer है उसके भरने की वजह जो है वो यही है, इस भंवर की वजह से वहाँ पर जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है वगैरह वगैरह है वो सब वहाँ से हट गया, निकल गया, उसकी वजह से ozone layer बराबर हो गया, दूसरी जगह से ओजोन गैसें वहाँ पर पहुँची और वो एक लेयर अच्छा खासा बन गया। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को तमाम दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर वगैरह वगैरह। ओके, क्वेश्चन होगा किस देश के सैन्य मुख्यालय ने यूएफओ यानी अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट के तीन वीडियो जारी किए जिसे 2004 और 2015 में नेवी पायलटों ने रिकॉर्ड किया था? इसका आंसर होगा USA, United States of America. Okay, America के सैन्य मुख्यालय है उसे कहते हैं पेंटागन, तो उसी ने 27 अप्रैल को इस वीडियो को जारी किया है। देखिए ये सब जो वीडियो था वो गोपनीय था, लेकिन आ, कुछ वक्त बाद जो गोपनीय चीज़ होती है उसको सार्वजनिक किया जाता है, तो उसी प्रक्रिया के तहत पेंटागन ने इसको सार्वजनिक किया। तो इस वीडियो में से एक को 2004 में और दो को 2015 में अमेरिकी नेवी पायलटों ने रिकॉर्ड किया था। हालांकि ये वीडियो पहले भी लीक हो चुके हैं, ओके, लेकिन हर बार ये कहा जाता रहा कि ये फेक वीडियो है, लेकिन इस बार ये कहा गया कि ये यूएफओ का वीडियो सही है। तो पेंटागन की वेबसाइट के मुताबिक ये वीडियो जो है लोगों के बीच किसी तरह का भ्रम को दूर करने के लिए जारी किया गया है और इस वीडियो को लेकर कोई साफ राय नहीं दी गई है कि ये यूएफओ जो है वो कहाँ से आया, कैसे आया, उसके बारे में उसके बाद क्या हुआ, यूएफओ को देखे जाने की जो उसके बाद की हकीकत क्या है, उसके बाद यूएस ने क्या किया, ये सब कुछ जानकारी नहीं दी है। ओके, तो ये एक काम किया है। आपको बता दूं कि अमेरिका ने ये सब जो यूएफओ देखे गए थे उसके बाद तहकीकात करने के लिए advance aerospace threat identification programme launch किया था, लेकिन फंड कम मिलने की वजह से बाद में उसको बंद कर दिया गया था। तो ये एक रहस्य ही है। हालांकि एक वीडियो है जिसको ऑफिशियली रूप से जारी किया गया है, तो इसका मतलब ऐसा लगता है कि यूएफओ जो है वो कुछ है।
ये जो रिकॉर्ड है, जो वीडियो है, आप देख भी रहे हो, इस वीडियो में ये बताया जा रहा है, नेवी पायलट बोल रहा है कि ये जो यूएफओ है वो घूम भी रहा है, कभी दाएं कभी बाएं की तरफ घूम जा रहा है। तो इसके बारे में आगे और डिटेल क्यूरियोसिटी लोगों के मन में है, लेकिन उसके बारे में बहुत ज़्यादा अमेरिका के द्वारा बताया नहीं गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने उत्तर पूर्व के किन राज्यों को Covid 19 मुक्त घोषित करने की घोषणा की है, मतलब घोषित किया है। आंसर होगा इसका सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और त्रिपुरा। ओके, देखिए 27 अप्रैल को 8 उत्तर पूर्वी राज्यों में से 5 जो है वो Covid 19 मुक्त हो गए। अन्य 3 जो राज्य हैं मेघालय, असम और मिजोरम, वहाँ भी अभी पिछले कुछ दिनों से नए मामले दर्ज नहीं किए गए हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, उससे पहले आपको बता दूं कि 2019 का current affairs अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में विद नोट्स, तो आप डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन देख लेना। और जनवरी फरवरी का 2020 का भी current affairs अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस देश ने Covid 19 के कारण बहुपक्षीय हवाई युद्धाभ्यास पिच ब्लैक 2020 को रद्द कर दिया? उसमें इंडिया भी शामिल होने वाला था। इसका आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। ओके, कब से कब तक होना था? तो 27 अप्रैल से 14 अगस्त तक ये होने वाला था। और दुनिया भर की बड़ी जो सेनाएं हैं वो सब इसमें शामिल होने वाली थी। और इंडिया जो है 2018 में पहली बार भाग लिया था इंडिया ने। ये इम्पोर्टेंट था क्योंकि दुनिया भर के एयरफोर्स जो है वो शामिल होती है और डेटा एक दूसरे को एक्सचेंज करते हैं। तो एक क्वेश्चन है आपसे कि इंडिया के एयरफोर्स चीफ कौन है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ओके, अगला क्वेश्चन लेते हैं, एयरटेल ने अपनी नेटवर्क क्षमता को बढ़ाने के लिए किस कंपनी से एक बिलियन डॉलर का समझौता किया है, डील की है? इसका आंसर होगा नोकिया। ओके, इसके तहत क्या होगा? तो देश भर के अलग-अलग सर्कल के एयरटेल के नेटवर्क को बेहतर बनाने के लिए नोकिया गियर्स देंगे, मतलब इक्विपमेंट्स देगा। नोकिया और एयरटेल के बीच 4G network को बेहतर करने के लिए ये डील हुई है। और इसके अलावा क्या होगा, 5G जो कनेक्टिविटी आने वाली है, 5G जो होने वाला है पूरा नेटवर्क, तो उसकी बुनियाद भी रखी जाएगी और उस पर भी काम करेगी कंपनी। तो ये एक इम्पॉर्टेंट है। भारती एयरटेल, उसके एमडी और सीईओ कौन है? तो भारत एवं दक्षिण एशिया के गोपाल विट्ठल। और नोकिया के अध्यक्ष और सीईओ कौन है? राजीव सूरी। अगला क्वेश्चन लेते हैं, यूएस राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने आर्थिक सहयोग और विकास संगठन Organisation for Economic Cooperation and Development, तो उसमें अमेरिका का अगला दूत किसे नियुक्त किया है? इसका आंसर होगा मनीषा सिंह। ये क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि मनीषा सिंह जो है वो भारतीय मूल की हैं, ठीक है, भारतीय अमेरिकी राजनयिक हैं।
भारतीय मूल की हैं लेकिन अमेरिका की नागरिक हैं। ओके, और वहाँ पर अभी विदेश विभाग में सहायक मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की मध्यम दूरी की धाविका झूमा खातून को डोप टेस्ट में फेल होने पर कितने साल के लिए उन पर प्रतिबंध लगा दिया गया? आंसर होगा चार साल। तो वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी यानी वाडा के अध्यक्ष कौन है इस वक्त? तो विटोल्ड बांका, मुख्यालय का है मॉन्ट्रियल, कनाडा में। अगला क्वेश्चन लेते हैं, कार्यस्थल पर सुरक्षित एवं स्वस्थ रहने का विश्व दिवस, इंग्लिश में कहते हैं इसे world day for safety and health at work, कब मनाया जाता है? आंसर होगा 28 अप्रैल। ओके, 28 अप्रैल को ये मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के द्वारा यानी आईएलओ के द्वारा, जो कि यूनाइटेड नेशंस का एक संगठन है। तो हर साल 28 अप्रैल को ये मनाया जाता है। ओके, और अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, उसका मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। अध्यक्ष कौन है उसके? तो गाय राइडर। स्थापना कब हुई थी? 1919 में। ओके, तो 1919 में स्थापना हुई थी, बाद में जब यूनाइटेड नेशंस बना तो वो उसके साथ क्लब हो गया, तो यूनाइटेड नेशंस का ही एक हिस्सा बन गया। अगला क्वेश्चन है, विजय मिश्रा का निधन हुआ है 26 अप्रैल 2020 को, तो इनमें से क्या थे? आंसर होगा इसका नाटककार और पटकथा लेखक थे। उन्होंने करीब 60 नाटकों, 55 फिल्मों और 7 टीवी सीरियल्स में लिखने का काम किया है उसके बारे में। ओके, और उनको उड़ीसा साहित्य अकादमी से भी सम्मानित किया जा चुका था। तो दोस्तों ये कैसा लगा आपको ज़रूर बताना, और हाँ आप इसका PDF पा सकते हो, मेरे बगल में लिंक आ गया डाउनलोड का, क्लिक कीजिए और डाउनलोड कर लीजिए, वरना लिंक गायब हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में भी इसका PDF अवेलेबल है। और हाँ, जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना। कल मॉर्निंग को मिलेंगे।